जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आप सभी को नए वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। माता रानी आपकी हर इच्छा को पूरा करे। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं नए वर्ष 2021 के पहले सप्ताह के तुला राशिफल के बारे में। 1 जनवरी से 7 जनवरी 2021 तक का समय तुला राशि के लोगों के लिए कैसा रहेगा, इन सात दिनों में ग्रह नक्षत्रों में किस तरह के परिवर्तन होंगे और उनका प्रभाव आपकी दिनचर्या पर कैसा होगा, कौन सी शुभ तिथि, कौन से शुभ योग होंगे जो आपके लिए कारगर साबित होंगे और कहां-कहां आपको सावधानियां रखनी होंगी। इस नए इस नए वर्ष की शुरुआत आपके लिए कैसी होने वाली है, सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में विस्तार से। बस आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा निवेदन है, वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी प्रकार की जानकारियाँ प्राप्त होती रहेंगी। तो दोस्तों, 1 जनवरी से 7 जनवरी तक की हम बात कर रहे हैं और ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है। चंद्रमा की स्थिति कर्क राशि से तुला राशि तक जाएगी, यानी चार भाव चंद्रमा की वजह से सक्रिय होंगे। कर्क, सिंह, कन्या और तुला, ये चार भाव सक्रिय होंगे। इन्हीं के अनुसार दिनचर्या में परिवर्तन होगा और इसके साथ ही दो ग्रहों का राशि परिवर्तन इस सप्ताह में होने वाला है। पहला शुक्र का गोचर है जो कि 4 जनवरी को है। शुक्र 4 जनवरी को धनु राशि में प्रवेश करेंगे। और दूसरा परिवर्तन बुध का है। 5 जनवरी को बुध का राशि परिवर्तन होगा और बुध भी वृश्चिक से निकलकर धनु राशि में गोचर करेंगे। तो ये परिवर्तन जो हैं, ग्रहों के जो ये परिवर्तन हैं, इनका प्रभाव भी इस समय आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि ये तेज गति से चलने वाले ग्रह हैं और इनका जो प्रभाव है वो परिवर्तन करने के साथ ही दिख जाता है। इसके अलावा इस नए वर्ष की शुरुआत बेहद शुभ योगों के साथ हो रही है। 1 जनवरी का दिन जो कि नए वर्ष का पहला दिन है, ये दिन कई सारे शुभ संयोगों के साथ आया है। सर्वार्थ सिद्धि योग, अमृत सिद्धि योग, गुरु पुष्य योग, रवि योग, इतने सारे योगों में इस नए वर्ष की शुरुआत हो रही है, जो इस वर्ष को, की शुरुआत को खास बना रही है। तो अब ये तुला राशि के लोगों के लिए सप्ताह में क्या-क्या लाभ मिलने वाले हैं, कहाँ-कहाँ आपको सावधानी रखनी है, ये हम जानेंगे। तो देखिए, चंद्रमा की स्थिति देखें तो तुला राशि के लोगों के लिए 10, 11, 12 और पहले भाव में चंद्रमा रहेंगे। दसवें भाव से इस सप्ताह की शुरुआत होगी। चंद्रमा का गोचर दसवें भाव में ही है और दसवां भाव जो होता है ये कर्म का भाव होता है, आपके कार्य क्षेत्र का भाव होता है।
तो इस अवधि में आपको अपने परिश्रम को ज़्यादा बढ़ाना होगा। आप ज़्यादा परिश्रम करेंगे तब जाकर आपको सफलता हाथ लगेगी। इस दौरान आपका मन कुछ फालतू की बातों पर अटका रह सकता है, कुछ फालतू बातों में ज़्यादा रहेगा, जिसकी वजह से बिना मतलब का तनाव आपके लिए रह सकता है और ये आपकी मानसिक स्थिति को थोड़ा सा प्रभावित करेगा। तो आपको थोड़ा संयम से काम करना है। लेकिन दूसरी तरफ जो शादीशुदा लोग हैं उनके लिए ये समय काफ़ी अच्छा रहेगा। बेहद अच्छी शुरुआत आपके लिए होगी। जीवन साथी के साथ मेल मिलाप होगा, प्रेम में वृद्धि भी रहेगी। प्रेम संबंधों के लिए भी इस सप्ताह की शुरुआत आपके लिए बेहद शुभ बनी हुई है। दसवें भाव का चंद्रमा आपके लिए बड़े अच्छे रिजल्ट लेकर आया है। अपने कामकाज में आप अगर मन लगाकर काम करते हैं तो ये समय आपके लिए बेहद अनुकूल रहेगा। एक जनवरी और दो जनवरी का दिन इस नए वर्ष की शुरुआत आपके लिए अच्छी होने वाली है। इसके बाद चंद्रमा राशि बदलेंगे और आपके ग्यारहवें भाव में आ जाएंगे। ग्यारहवां भाव जो होता है ये लाभ का भाव होता है। लाभ भाव में चंद्रमा की स्थिति बेहद अच्छी रहेगी। इस दौरान आप अपनी परेशानियों को भूलेंगे और राहत की सांस लेंगे। कार्यक्षेत्र में सम्मान की प्राप्ति होगी, लाभ की प्राप्ति होगी। वहीं जो लोग कारोबार करते हैं, बिजनेस करते हैं, उनको भी एक अच्छी डील मिल सकती है जो आपके लिए लाभदायक स्थितियों को पैदा करेगी, जिससे आपके कारोबार में तेजी आएगी। पारिवारिक जीवन की बात करें तो आपके भाई बहनों का सहयोग आपको इस दौरान प्राप्त होगा। आपके करियर और आपके रिश्ते दोनों में ही अच्छे परिणाम आपको देखने को मिलेंगे। अपने दोस्तों के साथ आप क्वालिटी टाइम बिता सकते हैं और आपका दृष्टिकोण भौतिकवादी होगा। पैसा कमाने के लिए जितनी भी आप अटकलें लगा सकते हैं वो अटकलें लगाएंगे और उनमें आपको कामयाबी भी मिलेगी। इसी दौरान यह ग्यारहवें भाव में चंद्रमा होंगे और चार जनवरी को शुक्र का राशि परिवर्तन भी होगा। शुक्र का ये राशि परिवर्तन आपके लिए बेहद शुभ रहने वाला है। शुक्र के इस राशि परिवर्तन से आपको धन, सम्मान, समृद्धि के साथ साथ शत्रुओं पर भी विजय प्राप्त होगी। आप काफ़ी ऊर्जावान होंगे, रचनात्मक होंगे, आपके अपने विचारों को साझा करने की इच्छा बढ़ेगी, भाई बहनों का सपोर्ट भी आपको मिलेगा। न्यायप्रिय राशि ये तुला राशि मानी जाती है और इस दौरान आप इस चीज़ का बखूबी फ़ायदा उठाने वाले हैं। कुछ लोगों के लिए कुछ बातें आप ऐसी बता सकते हैं या कुछ लोगों की मुश्किलों को आप दूर कर सकते हैं। शुक्र का गोचर आपकी प्रतिभा को निखारने का समय देगा और जीवन साथी को भी लाभ की प्राप्ति कराएगा, यात्राओं का योग बनाएगा। इस दौरान आप एक समय पर एक से अधिक कार्य कर पाएंगे। भाग्य वृद्धि होगी। किसी धार्मिक स्थल की यात्रा हो सकती है और जो लोग मीडिया या कम्युनिकेशन से किसी तरह से जुड़े हुए हैं तो उनके लिए ये समय सबसे अधिक लाभदायक स्थितियों को बना रहा है।
इसके साथ पाँच जनवरी को बुध का गोचर भी होगा। बुध का जो ये गोचर है, ये आपके चौथे घर में होगा और बुध का गोचर आपको बौद्धिक बनाएगा, परिवार के बीच सम्मान की प्राप्ति कराएगा। आप अपने पारिवारिक मामलों को लेकर भी ईमानदार रहेंगे, अपनी जिम्मेदारियों को समझेंगे, अपनी जिम्मेदारियों को बखूबी निभाएंगे। तो ये स्थितियाँ आपके लिए बेहद अच्छी रहेंगी। ग्यारहवें भाव के चंद्रमा आपके लिए अच्छे परिणाम देंगे। इसके बाद चंद्रमा राशि बदलेंगे और आपके बारहवें भाव में आ जाएंगे। बारहवां भाव खर्चों का भाव होता है, तो आपके खर्चे इस दौरान बढ़ सकते हैं और ये खर्चे आप अपने आराम पर, अपने विलासिता पर खर्च करेंगे, सुख साधनों पर खर्च करेंगे। लेकिन सामाजिक रूप से, सामाजिक दृष्टिकोण से ये समय आपके लिए अनुकूल रहेगा। स्वास्थ्य से जुड़ी कोई परेशानी हो सकती है, तो अपने स्वास्थ्य का आपको इस दौरान ध्यान रखना होगा। चंद्रमा राशि बदलेंगे और आपके प्रथम भाव में आ जाएंगे। आपके लगन में बैठेंगे चंद्रमा, जिसे शरीर और आत्मा का घर कहा जाता है। ये आपको मानसिक रूप से मजबूत बनाएगा, आपकी शारीरिक क्षमता में वृद्धि करेगा। इस दौरान आप खुद को काफ़ी स्वतंत्र महसूस करेंगे और जो कार्य आपको सबसे कठिन लगता है, सबसे मुश्किल लगता है या सबसे महत्वपूर्ण कार्य है, उसे पूरा करने में आप सक्षम होंगे। किसी ऐसे काम को आप पूरा करेंगे जिसे काफ़ी समय से आप करना चाह रहे थे और आप उसे कर नहीं पा रहे थे, तो उस कार्य को भी आप पूरा कर पाएंगे। तो इस तरह से ये आपके लिए कुछ ज़रूरी कामों को पूरा करने का समय है। लेकिन शुक्र और बुध दोनों ही इस दौरान आपके लिए बेहद अच्छे रिजल्ट देने वाले हैं। और आपको इस पहले सप्ताह में उपाय क्या करना चाहिए, एक तो सफ़ेद चीज़ों का आप दान कर सकते हैं जो आपके लिए बहुत उपयुक्त रहेगा, और भगवान विष्णु की पूजा अर्चना करनी भी आपके लिए बहुत उपयुक्त रहेगी। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें ताकि ज़्यादा लोगों तक ये पहुंच सके। जय माता दी।